दोस्तों पौधे पे पेस्ट और इंसेक्ट का रिजल्ट आपको तुरंत चाहिए तो इस दोनों लिक्विड को आप अल्टरनेट करके यूज करेंगे तो रिजल्ट आपको बहुत बेहतरीन मिलेगा। जो केमिकल इंसेक्ट और पेस्ट आप मार्केट से लेके आके यूज करते हैं उनसे बहुत ही बेहतरीन दोस्तों ये दोनों ऑर्गेनिक घरेलू सोल्यूशन का बना के यूज करते हैं तो रिस्पांस बहुत बढ़िया मिलता है। मैं आपको बता दूं कि सर्दियों का मौसम दोस्तों धीरे धीरे खत्म हो रहा है और गर्मियों का मौसम शुरू हो रहा है, तो जो जितने पेस्ट और इंसेक्ट हैं धीरे धीरे वो दोस्तों वो एक्टिव मोड में आ रहे हैं। और एक्टिव मोड में आने के बाद आप गर्मियों वाली सब्जी अगर लगा रखे होंगे, बैगन है, टमाटर है, मिर्चा है, गोभी है, जो भी सब्जी लगा रखे होंगे, सभी सब्जी दोस्तों अब इस समय अटैक देखेंगे तो एफिड का, माइट का, व्हाइट फ्लाई का, जैसिड का, माऊ का दोस्तों अटैक बहुत तेजी से होना शुरू हो रहा होगा। तो इन दोनों सोल्यूशन को अगर यूज करेंगे ना तो चाहे व्हाइट फ्लाई हो जाए, चाहे एफिड हो जाए, चाहे माइट हो जाए, चाहे जैसिड हो जाए, तुरंत दोस्तों बिल्कुल खत्म कर देता है। जब अगर बैगन के ऊपर और मिर्च के ऊपर दोस्तों व्हाइट फ्लाई का अटैक होता है तो आप मार्केट से महंगी से महंगी दवा का यूज करते हैं और फिर भी दोस्तों व्हाइट फ्लाई कंट्रोल नहीं होता है। क्योंकि कारण क्या है ना, टेम्परेचर जब दोस्तों हाई होगा ना तो आप महंगे से महंगे केमिकल का आप लेके आइएगा और यूज करिएगा, रिजल्ट बिल्कुल जीरो मिलेगा। गर्मियों में अगर आप अपने पेस्ट और इंसेक्ट का अटैक को कंट्रोल करना चाहते हैं तो घरेलू सॉल्यूशन चीजों का यूज करें, बेहतरीन दोस्तों आपको रिजल्ट मिलेगा। मैं आपको बता दूं कि इस टाइम पे आप देखेंगे पत्ते को नीचे से दोस्तों केयर करेंगे तो नीचे ही आपको इंसेक्ट मिलेंगे और दोस्तों नीचे पूरे पत्ते होते हैं, पत्ते का रस को चूस जाते हैं और उसके बाद दोस्तों पत्ते आप देखेंगे बिल्कुल खराब हो जाता है। तो फोटोसिंथेसिस की जो क्रिया होती है दोस्तों बिल्कुल खराब हो जाती है। तो मैं बता दूं आपको कि आइए आपको बताते हैं कि इन दोनों सोल्यूशन को कैसे बनाते हैं और कैसे यूज करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगर देख रहे हैं फेसबुक पेज हो तो फेसबुक पेज को भी फॉलो जरूर कर दिया। आइए आपको बताते हैं कैसे बनाते हैं। इसको तैयार करने के लिए सबसे पहले हमको नीम की पत्ती लेनी है। और दोस्तों नीम की पत्ती तो आप जानते हैं ना, ये बहुत ही बढ़िया पेस्ट और इंसेक्ट के ऊपर भी काम करता है और एक तौर से दोस्तों नीम की पत्ती फर्टिलाइजर का भी बहुत ही बेहतरीन काम करता है। अगर इसको आप यूज करते होंगे दोस्तों तो कमेंट करके आप जरूर बताइएगा इसके रिस्पांस आप किस चीज़ पे लेते हैं। देखिए हम नीम की पत्ती ले लिए और दोस्तों नीम की पत्ती जो ये पीली वाली है इसको आप निकाल दीजिएगा। और नीम की पत्ती दोस्तों आपको हर जगह मिल जाती है, गाँव में तो हर घर पे मिल जाती है, शहरों में भी मिल जाती है। तो आप नीम की पत्ती को लेके और लेने में करना का दोस्तों सबसे पहला काम करना है, इसको अच्छे तरीके से वॉश कर लेना है। देखिए वॉश करना बहुत जरूरी होता है दोस्तों, वॉश नहीं करेंगे ना तो नीम की पत्ती दोस्तों धूल बहुत जमे होते हैं। और इसको वॉश कर लीजिए। और वॉश करने के बाद देखिए कुछ इस तरीके का हम ले लेते हैं एक बर्तन, बर्तन हम ले लिए और लेने के बाद करना क्या दोस्तों, इसको पत्ती को निकाल देना है।
देखिए इस पत्ती को हम निकाल लेते हैं। और कितना पत्ती को लेना है दोस्तों, इसमें पत्ती को आपको कम से कम ले, फिलहाल में ले लीजिए 100 ग्राम तक पत्ती। अब इसके बाद इसमें हमें करना क्या है कि हमको तो इसमें डालना है सवा लीटर पानी, ये आपको ध्यान रहे। एक लीटर पानी ये है और देखिए ढाई सौ एम पानी ये है, ये इसमें हम डाल दिए पानी। उसके बाद हमें क्या करना है दोस्तों, उसके बाद हमको लेना है कम से कम 10 से 20 ग्राम हमको लेना है लहसुन। और लहसुन लेने के बाद करना क्या है, इसको दोस्तों अच्छे तरीके से इसको बारीक कूच लेना है। देखिए इसको हम कूच लेते हैं और कूचने के बाद दोस्तों करना क्या है, देखिए इसको बारीक इसको हम पेस्ट बना लिए और इस प्लेट में हम निकाल लेते हैं इसको हम। अब उसके बाद इसको अभी इसमें मिक्स नहीं करना है। अब करना क्या है दोस्तों, इसको हमें गर्म करना है। इसको हम गर्म कर देते हैं। और दोस्तों एक चीज़ ये करना है कि इसको धीमे धीमे आंच पर आपको गर्म करना है, ये आपको ध्यान देना है। और इतना देर, देर तक गर्म करना है दोस्तों कि जो इसमें मैंने पानी डाला सवा लीटर, तो कम से कम ढाई सौ एम एल पानी इसमें जल जाए, एक लीटर पानी बच जाए, तब तक आपको धीमे धीमे आंच पे इस पर गर्म करना है। देखिए दोस्तों इसमें उबाल आना शुरू हो गया है और जो लहसुन का हम पेस्ट बनाए हुए थे अब इसमें उसको यूज करना है। देखिए लहसुन को डाल दिए और डालने के बाद इसको स्पून से इसको मिक्स कर देते हैं और उसके बाद दोस्तों और अभी इंतजार करते हैं। देखिए लगभग लगभग 10 मिनट तक ये गर्म हो गया और हमारा ये सोल्यूशन बन के हो गया तैयार। अब इसको हम बंद कर देते हैं और दोस्तों बंद करने के बाद इसको ठंडा कर लेते हैं और ठंडा करके इसको छान के दिखाते हैं आपको। देखिए इसको हम ठंडा कर लिए हैं अच्छे तरीके से और अब इसको हम छान लेते हैं। दोस्तों इसमें हम छान के आपको दिखाते हैं। ये देखिए एक लीटर करीब करीब ये, ये हमारा सोल्यूशन ये बचा है, हल्का सा कम हो गया है, कोई दिक्कत नहीं, चलेगा। अब इसमें आपको क्या मिक्स करना है दोस्तों, इसमें आपको मिक्स करना है विनेगर, एप्पल विनेगर आपको मार्केट में मिल जाएगा, इसको यूज करिएगा। कितना यूज करना है, दस एम एल।
इसमें डालना है ये 10 एम एल। और उसके बाद दोस्तों अगर आपके पास स्टिकर होगा तो स्टिकर जरूर ऐड कर लीजिएगा। जैसे स्टिकर क्या है, जैसे आपको हम बता दें, ये देखिए हम ये यूज करते थे, आप वीडियो में अगर हमारा देखते होंगे तो आपको पता होगा स्टिकर को हम यूज करते हैं। तो ये इसकी बड़ी फाइल है, आपको दिखाने के लिए दोस्तों हम ये लाए हैं। ये देखिए ये स्प्रेड आल 90 है, ये कोई प्रमोशन नहीं है, मैं, मैं इसका नाम बता रहा हूँ। देखिए स्प्रेडर है, एक्टिवेटर है, वेटर है, पेंटेटर है, स्टिकर है और ट्रांसमीटर है। दोस्तों ये 6 इन 1 ये काम करता है आपके पौधा, टोटली ये ऑर्गेनिक है, तो इसका भी यूज कर सकते हैं। अगर ये नहीं है तो आपको मार्केट में स्टिकर अलग-अलग से मिल जाते हैं, वह भी नहीं है तो आप दोस्तों ऑयल का यूज कर सकते हैं। दोस्तों होता क्या है ना, ऑयल का बार-बार अगर अपने पौधे पे यूज करते हैं तो पत्तियां बिल्कुल क्लीन हो जाती है। और गर्मी के मौसम में दोस्तों एक बार महीने में, 2 महीने में एक आध बार यूज करना तो सही है, लेकिन दोस्तों बार बार अगर ऑयल यूज करते हैं ना तो पत्तियां क्लीन रहती है और फोटोसिंथेसिस की जो, जो क्रिया होती है ना वो फास्ट होने लगती है। दोस्तों इस तरीके से पत्तियां हमारी जलने लगती है। टेम्परेचर में अगर आप इस बात को केयर किए होंगे तो फिर भी आप ऑयल यूज कर सकते हैं। हम इसको यूज कर लेते हैं, इसको हम ले लेते हैं एक एम एल, क्योंकि एक लीटर में इसका डोज है एक एम एल। आप जो भी स्टिकर लीजिएगा उसका डोज कंफर्म कर लीजिएगा। देखिए मेरा ये सोल्यूशन ये रेडी हो गया। अब इसको स्प्रे पंप में ये हम ये, ये भर लेते हैं और इसका दोस्तों इसका छिड़काव हम ये कर देते हैं। इसका छिड़काव अच्छे तरीके से हम कर देते हैं पौधे पे। और दोस्तों ये ध्यान दें ना कि पत्ती के ऊपर स्प्रे कर रहे हैं तो पत्ती के दोस्तों नीचे भी इस तरीके से आप उसका स्प्रे कर सकते हैं। इसलिए क्योंकि होता क्या है ना कि बहुत ऐसे जो कीड़े होते हैं जो पत्ती के नीचे दोस्तों छुपे रहते हैं और ऊपर से आप स्प्रे कर देते हैं, इसीलिए मैंने आपको बोला है स्टिकर ऐड करने के लिए। दोस्तों स्टिकर जब ऐड करते हैं तो होता क्या है कि जैसे ऊपर ये दवा आई है तो कुछ देर बाद देखेंगे ना, जब इसको पत्ती को इस तरीके से नीचे देखेंगे तो नीचे भी दोस्तों दवा ये आ जाएगी। तो ये स्टिकर में दम है, तो ज़रूर स्टिकर को भी आप ऐड कर लिया करिए। और मैं बताऊँ आपको कि छोटे पौधे या बड़े पौधे पे इसका रिस्पांस बहुत आपको बढ़िया मिलेगा, ज़रूर से आप इसका यूज करिए। सब्जी वाले पौधे तो इस टाइम गर्मियों के आप लगा रखे होंगे और इस टाइम पे दोस्तों कीड़ों का हमला धीरे धीरे अब ये तेज होगा, क्योंकि जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा ना उस तरीके से कीड़े आपके पौधे पे बहुत तेज़ी से अटैक करेंगे। तो इसका यूज आप ज़रूर करें। हाँ एक बात और है दोस्तों, इसका आप यूज करिएगा टेम्परेचर में सुबह और शाम के समय, दोपहर में दोस्तों इसका यूज आपको नहीं करना है, ये आपको ध्यान देना है। हाँ एक बात और है, ज़रूरत समझ में आने पर दोस्तों इसको आप हर 5 दिन या एक सप्ताह बाद दोबारा इसका छिड़काव आप ये कर सकते हैं। अगर बैगन के पौधा भी लगा रखे होंगे तो बैगन के पौधे पे भी इसका यूज करिएगा, क्योंकि बैगन के पौधे पे इस टाइम अब धीरे धीरे वाइट फ्लाई का अटैक बहुत तेज होगा। और दोस्तों जब वाइट फ्लाई का अटैक होता है ना तो देखेंगे पत्तियां बिल्कुल दोस्तों इस तरीके से एकदम ये फोल्ड हो जाएगी और ये नीचे आपको जल्दी से देखने को मिलते हैं, थ्रिप्स होते हैं या वाइट फ्लाई होते हैं, ये नीचे ही आपको मिलता है। इस, इसीलिए मैंने बोला कि आप नीचे भी इसका छिड़काव कर देंगे तो बढ़िया रहेगा, जल्दी से आपको रिस्पांस इसका मिल जाएगा। अगर गोभी का पौधा भी दोस्तों आप लगाए होंगे तो उस पर भी ज़रूर यूज करिएगा, क्योंकि इस गोभी पे भी बहुत तेज़ी से पेस्ट का अटैक होता है। अगर पेस्ट का अटैक नहीं भी दिख रहा होगा तब पर भी इसका यूज आप कर दीजिएगा, ताकि पेस्ट का अटैक दोस्तों देखने को नहीं मिलेगा। होता क्या है, कभी-कभी लोग दोस्तों इंतज़ार करते हैं कि हमारे पौधे पे पेस्ट और इंसेक्ट का अटैक आए उसके बाद हम यूज करेंगे। ऐसे गलती ना करिएगा, इसको अगर पहले से यूज करेंगे तो आपके पौधे पे पेस्ट और इंसेक्ट ये आएगा ही नहीं। उसके बाद दोस्तों जो दूसरा सोल्यूशन है, कैसे उसको बनाते हैं दोस्तों, दूसरा सोल्यूशन बनाने में थोड़ी टाइम लगता है, उसमें आप टाइम अगर दे के उसको बनाते हैं ना तो मैं बता दूं आपको कि बहुत बेहतरीन सोल्यूशन बन के होगा तैयार, और वो जल्दी खराब भी नहीं होगा। एक बार बनाएंगे तो बार-बार उसको आप यूज करना चाहेंगे। तो आइए आपको बताते हैं कि दूसरा सोल्यूशन कैसे बनाते हैं। इसको बनाने के लिए दोस्तों मात्रा का विशेष तौर से आपको ध्यान इसमें देना है, ये बहुत ज़रूरी है। तो देखिए इसको हम वेट कर लेते हैं और सबसे पहले इसका मेजरमेंट निकाल लेते हैं। इसको हमने जीरो कर दिया और सबसे पहले इसमें लेना क्या हमको दोस्तों, सबसे पहले इसमें हमको लेना है, ये आप देख रहे हैं ये है मिर्च, हरी मिर्च क्या इसमें आपको यूज करना है। दोस्तों कितना आपको लेना है दोस्तों, ये 25 ग्राम हमको लेना है हरी मिर्च। दोस्तों मात्रा को मैं फिर दोबारा बोल रहा हूँ, विशेष तौर से ध्यान देना है। दूसरे नंबर पर इसमें क्या लेना है दोस्तों, दूसरे, दूसरे नंबर पर इसमें लेना है आपको लहसुन, और ये भी लेना है 25 ग्राम। देखिए लहसुन भी हम ले लिए 25 ग्राम, दोनों की मात्रा हो गई देखिए 50 ग्राम। उसके बाद इसमें तीसरे नंबर पर हमको लेना है ये अदरक, अदरक को भी लेना है आपको 25 ग्राम। उसके बाद जो चौथे नंबर पर इसमें क्या लेना है दोस्तों, चौथे नंबर पर हमको लेना है ये प्याज, और प्याज भी लेना है 25 ग्राम। दोस्तों ये ध्यान रहे, ये थोड़ी सी ज़्यादा हो गया, इसको कम कर लेते हैं। देखिए अदरक को निकाल लेते हैं। अब देखिए ध्यान से अगर देखेंगे आप तो करीब करीब ये जो मेरा 100 ग्राम करीब हो गया ये। अब इसे करना क्या है दोस्तों, इसका अच्छे तरीके से इसको बारीक इसको हम कट कर लेते हैं और उसके बाद इसको खल में कूट लेते हैं। देखिए इसको हम पेस्ट बना लिए हैं और दोस्तों इसको खल में ही कूटना है, आपको ध्यान देना है। ऐसा नहीं कि आप इसको मिक्सर के जार में डाल के इसको पूरा पेस्ट बना लीजिए, पानी डाल, इसमें पानी इसमें नहीं डालना, ये आपको ध्यान रहे। और उसके बाद करना क्या है, कुछ इस तरीके का एक बंद डिब्बा लेना है और बंद डिब्बा लेने के बाद इस मटेरियल को डिब्बे में ये डाल देना है। दोस्तों अगर इस सोल्यूशन को बना लेंगे ना तो पेस्ट और इंसेक्ट पे ये सोल्यूशन को बार बार आप यूज करना चाहेंगे। देखिए ये हो गया। अब इसके बाद इसमें हमें क्या यूज करना है दोस्तों, इसके बाद हमको इसमें यूज करना है गुड़। और गुड़ कितना आपको यूज करना है, जितना मटेरियल आपने लिया था उतना ही दोस्तों आपको गुड़ का भी इसमें यूज करना है। तो मटेरियल आपने लिया 25 ग्राम अदरक, 25 ग्राम लहसुन, 25 ग्राम मिर्च, 25 ग्राम प्याज, मीन 100 ग्राम आपने लिया था मटेरियल, तो आपको 100 ग्राम गुड़ का यूज करना है, ये आपको ध्यान देना है। देखिए ये 100 ग्राम ये गुड़ को हम ले लिए और लेने के बाद दोस्तों गुड़ को भी बारीक पेस्ट तैयार कर लेना है और बारीक पेस्ट तैयार करने के बाद इसको इसमें डाल देना है। और डालने के बाद एक काम करना है कि इसको इस तरीके से इसमें मिक्स कर देना है। और इसमें पानी दोस्तों कहीं से इसमें डालना नहीं है। देखिए हमने ये मिक्स कर दिया और मिक्स करने के बाद एक काम ये करना है कि इसको अच्छे तरीके से इसको बंद कर देना है ढक्कन से। देखिए जब इसको बंद कर देंगे ना, तो जो मैंने इसमें गुड़ मिलाया है दोस्तों, गुड़ आप देखेंगे ना चार पाँच दिन बाद देखेंगे पूरा ये लिक्विड में सबको एक कन्वर्ट कर देगा, सबका अर्क दोस्तों ये निकाल देगा, डिकम्पोज कर देगा। और इसको एक सप्ताह तक रखना है इसको इस तरीके से। एक सप्ताह बाद यूज करने लायक हो जाएगा। आप पंद्रह दिन भी इसको आप रख सकते हैं। मैं बताऊं आपको कि जब पंद्रह दिन हो जाएगा तो पंद्रह दिन बाद करने का इसको सूती कपड़े से अच्छे तरीके से बारीक इसको छान लेना है। और बारीक छानने के बाद करना क्या आपको कि लेना एक लीटर पानी और एक लीटर पानी में पाँच एम एल इसको डालना है और डाल के अपने पौधे पे छिड़काव करना है। दोस्तों आपने देखा दोनों सोल्यूशन को मैंने कैसे बनाया और कैसे यूज किया और रिस्पांस बहुत ही बेहतरीन मिलता है। जैसे मैं बता दूं आपको कि फूल वाला पौधा आप देख रहे हैं ना, फूल वाले पौधे पे अगर इसको हम यूज करते हैं, देखिए काले वाले कीड़े अगर इस टाइम गुलदाउदी के पौधा लगा रखे होंगे तो काले वाले कीड़े गुलदाउदी पे ज्यादा मात्रा में अटैक करते हैं। देखिए इसका हम छिड़काव इस पे कर देते हैं और ध्यान से आप देखेंगे ना तो एक बार छिड़काव करने के बाद काले वाले कीड़े बिल्कुल खत्म हो जाएंगे और काले वाले कीड़े तुलसी वाले पौधे पे भी बहुत ज्यादा मात्रा में अटैक करते हैं। तो इस दोनों दोनों सोल्यूशन दोस्तों, दोनों सोल्यूशन में से कोई एक सोल्यूशन यूज कर दीजिए, देखेंगे रिस्पांस आप देख सकते हैं, ध्यान से देखिए काले वाले कीड़े बिल्कुल खत्म हो गए हैं। तो मैं आपको बता दूं कि दोनों सोल्यूशन को दोस्तों अल्टरनेट करके यूज कर सकते हैं, या आप नीम की पत्ती वाला सोल्यूशन जल्दी से बनाना चाहते हैं तो जल्दी से बना के पांच दिन के अंतराल पे दोबारा यूज करते हैं, आपके पौधे पे कोई पेस्ट और इंसेक्ट का अटैक आएगा ही नहीं। और एक बात और बता दें कि अभी से इसका छिड़काव हर पंद्रह दिन पे शुरू कर दीजिए। अगर आपके पौधे में पेस्ट और इंसेक्ट का अटैक है तो भी और नहीं है तो भी शुरू कर दीजिए। आप पूरी गर्मी भर दोस्तों पेस्ट और इंसेक्ट का अटैक अपने पौधे में कभी नहीं पाएंगे। हाँ, एक बात आप, आपको बताते हैं कि अगर अटैक हो गया उन लोगों के लिए तो एक बार नीम की पत्ती वाला सोल्यूशन और उसके बाद एक सप्ताह बाद जो मैंने प्याज, लहसुन, अदरक और गुड़ का मैंने बताया सोल्यूशन, उसको दोनों को एक एक सप्ताह पर दो बार यूज कर दीजिए, फिर रिजल्ट देखिए। व्हाइट फ्लाई पे दोस्तों बहुत ही बेहतरीन काम करता है, माइट पे, जैसिड पे, माऊ पे बहुत ही बढ़िया काम करता है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगर देख रहे हैं फेसबुक पेज तो फेसबुक पेज को भी जरूर फॉलो कर दें। दोस्तों मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।